खुद को इतना बदल दो कि दुनिया देखके हैरान हो जाए दोस्तों खुद को इतना बदल दो कि सामने वाला देखके ये बोले क्या ये वही है जब मैं इसे मिला था तब ये कुछ भी नहीं था और मैंने तो सोचा था ये कुछ भी नहीं कर पाएगा क्या सच में इसने अपने आपको बदल लिया है क्या सच में ये इतना बड़ा आदमी बन गया है क्या सच में अपने फ्यूचर को लेकर ये इतना सीरियस था जब मैं इसका मज़ा बड़ाता था तुम्हें खुद को इतना बदलना है कि सामने वाले की आँखे फटी की फटी रह जाएं वो तुम्हारी सबलता को देख कर दंग रह जाएं और उनके मूँ से सिर्फ एक यवाज निकले क्या सच में ये वही है बस तुम्हें इतना ही पतलना है अगर तुम्हें देखने के बाद किसी के मन में ये सवाल आ रहे हैं तो तुम सही मुकाम पर हो जो तुम चाहते थे तुम वहाँ पहुँच चुके हो जहां पहुचने का तुमने खुद से बादा किया था ये मैं करके दिखाऊंगा और यहां पहुचने के लिए तुमने उन सब लोगों को पीछे छोड़ दिया जो कभी नहीं चाहते थे कि तुम यहां पहुचो तुमने हर उस इंसान से दूरी बना ली जो तुमें पीछे खीज रहा था और हर वो चीज जो तुम्हारे समय को बरबाद कर रही थी और वो चीज जो तुम्हें मांसिक रूप से कमजोर बना रही थी और तब ही तुम आज इस मुकाम पर पहुच पाए हो और तुम उस वक्त अपने लिए अपने सपनों के लिए खुद को नहीं बदलते पर हो लेकिन इसके लिए सर्फ सपने देखना ही काफीन ही तुम्हें खुद को उस मुकाम तक पहुचाने लिए बदलना होगा और अपने अनदर के उस जज़वे 1975 को जगाना होगा सफलता बराप्त करने लिए उस भूग को जगाना होगा और अंतक लड़ना पड़ेगा इस दुनिया में जहां तुम किसी से किसी के साथ की उम्मीद कर रहे हो तुम्हारी कोई मदद करेगा ये उम्मीद कर रहे हो तो तुम अपने पैरों पर उलाडी मार रहे हो क्योंकि यहां किसी से कोई उम्मीद नहीं की जा सकती क्योंकि इस दुनिया में अच्छा करने वाले लोग नहीं है तुम्हें जो भी करना है, खुद करना है उम्मीद रखनी है, खुद से रखो क्योंकि तुम्हारे लिए कुई कुछ कर सकता है, तो वो सिर्फ तुम हो और तुम जिस दिन दुनिया के बारे में छोड़ कर अपने बारे में सोचना शुरू कर दोगे न तो तुम दुनिया से आगे निकलने की रहा पर चल दोगे तुम्हें कुछ अलग करना है, बढ़ा करना है, तो जुंट के साथ रहना और जुंट से उम्मीद रखना दोनों ही छोड़ना होगा, क्योंकि ऐसा जुंट किस काम का, जो साथ दे कर आपकी हिम्मत छिल ले, भीड चाहे कितनी भी हो, तुम्हें अपना रास्ता खुद बनान कर सकते हो, बस खुद पर भरूसा रखो, तुम ये कर सकते हो, अपनी एनरजी को कभी कम मत होने दो, जहां तुम्हें लग रहा है कि कोई व्यक्ति या चीज तुम्हारे लिए सही नहीं है, उसे तुरंत छोड़ दो, और फिर पलट के कभी मत देखो, इत्यास लिखने के ल और उसे प्राप्त करने में जी जान लगा दो, अन्त मैं यही कहना चाहूंगा कि कुछ ऐसा करो कि दुनिया तुम्हारे कदमों में हो